कैसे कोई एक ही चीज दो अलग फीलिंग्स दिला सकती है ये बात है जब मैं छुट्टियों में गाउं जाती थी पूरी जर्नी ही बहुत एक्साइटिंग होती थी पैकिंग से लेके ट्रावलिंग तक उफ लगेज में आधा से जाधा समान तो मेरे बुक्स कॉपीज होते थे हमेशा यही सोचती कि गाउं जाके पढ़ाई करूंगी और सारी होमवक कम्प्लीट कर लूंगी कार के मिरर में पीछे छूटते हुए शहर को देख के इतनी excitement होती लगता था जल्दी से गाउं आ जाए वहाँ पहुशते ही धमाल शुरू cousins के साथ खेल कूद में छुटिया कब बीच जाती पता भी नहीं चलता और वापस आने का समय हो जाता लौटते वक उसी कार के मिरर में छुटते हुए गाउं को देख के काफी sad feel होता था और इस बात की खुशी होती थी कि next year फिर आएंगे